हेलो सो मेरा विजय। दोस्तों ये मेरे पास honor का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता Honor 90 Lite 5G जो कि रिसेंटली ही अभी दुबई में लॉन्च हुआ है फॉर 900 दिरहम, जो कि कन्वर्ट होते हैं इंडिया के बीस हजार रुपए। और ये है मेरे पास में oneplus का Nord CE 3 Lite 5G जो कि यहाँ पे इंडिया में लगभग एक दो महीने पहले लॉन्च हुआ है। और ये भी सिमिलरली प्राइस्ड फोन है जो कि अराउंड 20,000, 22,000 के आसपास इंडिया में मिल जाता है। इसका जो वन ट्वेंटी एट जीबी वाला वर्जन है वो इंडिया में 20,000 का अवेलेबल है और जो टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला है वो 22,000 का ऑफिशियल प्राइस अवेलेबल है इंडिया में। ऐसे में दोनों ही फोन सिमिलरली प्राइस्ड हैं और बहुत सारा कंफ्यूजन है। स्पेशली यहाँ पे जो दुबई वाली मेरी ऑडियंस है वो पूछ रही थी कि भाई दोनों में से कौन सा फोन लिया जाए। तो भाई Honor 90 Lite अपने साथ में लेके आता है MediaTek की लेटेस्ट तड़कती भड़कती Dimensity 6020 5G chipset, जबकि यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 Lite अपने साथ में लेके आता है स्नैपड्रैगन का 695 processor। तो यहाँ पे मतलब कौन सा बढ़िया निकल के आ रहा है, क्या कुछ ऑफर कर देता है दोनों डिवाइसेस, सारी ही चीजें आगे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम, जिसके लिए वीडियो में एकदम एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। And having said that, let's get started. सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे डिजाइन के बारे में बात करते हैं, जहां पे दोनों ही फोन्स काफी प्रीमियम लुकिंग सी डिवाइस अपने साथ में लेके आ जाते हैं। दोनों ही फोन्स प्लास्टिक से बने गए हैं, जहां पे साइड वाला जो फ्रेम है वो भी प्लास्टिक का है और बैक साइड में भी दोनों ही फोन्स प्लास्टिक ही अपने साथ में लेके आ जाते हैं। और दोनों ही बहुत ज्यादा कंफर्टेबल टू होल्ड फोन्स हैं, जहां पे Honor 90 Lite ना अपने साथ में ये फ्लैट सी डिजाइन लेके आता है, जहां पे ये बहुत हद तक सिमिलर लगता है एप्पल के आईफोन्स की तरह। एंड अगर आप इसको इस साइड से देखोगे तो आपको भाई क्लियरली लगेगा कि आईफोन 13 का जो ब्लू वाला कलर आया था ना, वैसा आपने कोई फोन हाथ में पकड़ा हुआ है। OnePlus on the other hand यहाँ पे ग्लॉसी बैक के साथ में आता है, जबकि Honor 90 Lite में ये स्पार्कलिंग सा बैक देके रखा हुआ है, जो कि कुछ यूनिक लगता है। एंड इवन जो कैमरा आइलैंड है वो भी Honor 90 Lite का काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है compare to the OnePlus Nord CE 3 Lite। Physical overview की अगर बात करें तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स अपने साथ में ऑलमोस्ट सिमिलर से पोर्ट्स लेके आते हैं, लेकिन दोनों ही फोन्स में अपना एक एक एडवांटेज है। जैसे कि यहाँ पे Honor 90 Lite में हमें आईआर ब्लास्टर देके रखा गया है, जो कि OnePlus Nord CE 3 में मिसिंग है। आईआर ब्लास्टर के थ्रू बेसिकली आप अपने फोन को रिमोट कंट्रोल की तरह यूज कर सकते हो, तो ये चीज OnePlus Nord CE 3 में मिसिंग है। लेकिन Nord CE 3 on the other hand अपने साथ में लेके आ जाता है ये 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक, जो कि बहुत लोगों को बहुत ज्यादा यूजफुल लगता है, जो कि मिसिंग है Honor के 90 Lite में। लेकिन Honor ने इस इशू को यहाँ पे दोस्तों सॉल्व कर दिया है। यहाँ पे बॉक्स के अंदर ही Honor ने टाइप सी टू 3.5 वाला एडेप्टर भी डाल के रखा है और उसके साथ ही ईयरफोन भी देके रखा है। और मैं इस चीज को काफी ज्यादा अप्रिशिएट कर रहा हूं, because बहुत सारे ब्रांड्स आजकल भाई बॉक्स के अंदर चार्जर भी नहीं दे रहे हैं, जहां पे Honor, अ, बॉक्स के अंदर एडेप्टर भी दे रहा है और ईयरफोन भी दे रहा है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी कॉस्ट कटिंग नहीं करी जा रही है, which is a good thing. And when it comes to the weight and dimension of the phone ना, तो Honor ज्यादा स्लिम भी है at 7.5 millimetre compare to 8.3 millimetre on the OnePlus Nord CE 3 Lite। ये एक बहुत ही ह्यूज डिफरेंस है, जिससे कि Honor, अ, 90 Lite काफी ज्यादा स्लिम नजर आता है। मैंने यहाँ पे अपने खुद के वेट स्केल पे दोनों ही का फोन नापा है, तो Honor 90 Lite वेट करता है यहाँ पे 185 ग्राम, जबकि OnePlus का Nord CE 3 Lite ग्राम वेट करता है because एक बड़ी बैटरी के साथ में भी आता है। तो लुक्स के मामले में डेफिनेटली इस चीज को देना चाहूंगा Honor 90 Lite को, it's a premium looking phone दोस्तों। फिर यहाँ पे डिस्प्ले की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स अगेन बहुत ही सिमिलर सी डिस्प्ले के साथ में आते हैं, जहाँ पे OnePlus Nord Ce 3 Lite अपने साथ में 6.72 इंचेस का पैनल लेके आता है, जबकि Honor 90 Lite 6.7 इंचेस का पैनल अपने साथ में लेके आता है। OnePlus Nord Ce 3 Lite में हमें 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलती है, जबकि Honor 90 Lite में हमें 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, Honor 90 Lite ना एकदम एज टू एज फैला हुआ है, तो काफी एकदम फ्लैगशिप सा एक्सपीरियंस देता हुआ नजर आ रहा है हमें, जहां पे डिस्प्ले देख के कोई बता नहीं सकता कि ये भाई कोई मिड रेंज वाला फोन आपने हाथ में पकड़ा हुआ है, एकदम एज टू एज फ्लैगशिप वाली फील देता है ये वाला phone. When it comes to the smoothness of the display दोस्तों, तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों ही काफी काफी ज्यादा स्मूथ है। और भले ही Honor 90 में ना यहाँ पे रिफ्रेश रेट थोड़ा सा कम है, लेकिन ये वाला फोन आपकी आईज के लिए काफी ज्यादा सिक्योर रहेगा। ये TUV Rheinland certified भी है, तो डिस्प्ले दोनों ही फोन्स की बहुत ही ज्यादा ब्राइट एंड बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल दे के रखी है। नो कंप्लेंट्स अबाउट बोथ। यहाँ पे मैं एक टाई देना चाहूंगा दोनों ही की डिस्प्ले को, because OnePlus थोड़ा सा ज्यादा रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करा रहा है, जबकि Honor थोड़ा सा ज्यादा फीचर्स प्रोवाइड करा रहा है। जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो यहाँ पे अच्छा देके रखा है Honor के फोन में। फिर यहाँ पे दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज के बारे में बात करते हैं, जो कि है भाई दोनों ही फोन्स की परफॉर्मेंस, और ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जहां पे Honor अपने साथ में लेके आता है Mediatek की latest power efficient Dimensity 6020 chipset, और यहाँ पे OnePlus Nord Ce 3 Lite में लगी हुई है स्नैपड्रैगन की पॉपुलर, जो कि लगभग डेढ़ साल पहले लॉन्च हुई थी, Snapdragon 695 चिपसेट, जो कि अगेन एक 5G processor है। तो दोनों ही यहाँ पे 5G technology में बिल्ट है। यहाँ पे कैसे परफॉर्म कर रहे हैं उसके लिए हम ना बेंचमार्किंग ऐप्स का सहारा लेते हैं, जहां पे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो जो बेंचमार्क्स निकल के आ रहे हैं दोनों ही फोन्स के, जहां पे clearly OnePlus Nord Ce 3 Lite ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और दोनों ही 5G phones है, दोनों की ही स्पीड काफी ज्यादा अच्छी रहेगी नेटवर्क के मामले में। लेकिन एक चीज मैंने दोस्तों यहाँ पे नोटिस करी कि जो Honor का 90 Lite है ना, उसका रैम मैनेजमेंट काफी ज्यादा अच्छा है। दोनों ही फोन्स में हमें आठ जीबी की रैम देखने के लिए मिल जाती है, और दोनों ही फोन्स यहाँ पे रैम बूस्ट की टेक्नोलॉजी के साथ में भी आते हैं, जिसको यहाँ पे Honor बोलता है रैम टर्बो और OnePlus बोलता है रैम बूस्ट। दोनों ही फोन्स में यहाँ पे रैम आप एक्सपेंड कर सकते हैं, Honor में पांच जीबी तक रैम एक्सपेंड कर सकते हैं। तो एक चीज मैंने यहाँ पे नोटिस करी कि रैम मैनेजमेंट Honor 90 Lite का अच्छा है। मैंने यहाँ पे गीकबेंच के जो स्कोर्स हैं ये लगभग तीन चार दिन जब मैंने इस फोन का रिव्यू रिकॉर्ड करा था ना, तब से ऐसे ही पड़े हुए हैं और अभी तक इसके प्रोसेस में है ये, और मतलब क्लोज नहीं करा है। तो ये बहुत ही एक अच्छी चीज है, जबकि मैंने गीकबेंच एप्लीकेशन थोड़ी देर पहले ही चलाई थी OnePlus Nord Ce 3 Lite में और अभी बंद कर चुका है। और भाई मतलब फिर से मेरे को पूरा बेंचमार्क रन करना पड़ेगा जब मैं बी रोल्स निकालने जाऊंगा वीडियो का। तो परफॉर्मेंस वाइज मैं यहाँ पे दोनों ही फोन्स को अच्छा बोलूंगा काफी ज्यादा। लेकिन यहाँ पे जो Honor 90 Lite है वो अपने साथ में नई चिपसेट के साथ में आता है, जो कि नई टेक्नोलॉजीज को भी इनेबल कर देती है, जैसे कि Bluetooth 5.3 compare to the Bluetooth 5.1 on the OnePlus Nord Ce 3 Lite, जो कि वायरलेस कनेक्टिविटी को थोड़ा सा और बेहतर बना देगा ऑन the Honor 90 Lite। तो यहाँ पे because OnePlus Nord Ce 3 Lite थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहा है इन गीकबेंच, लेकिन यहाँ पे नए फीचर्स लेके आता है Honor 90 Lite because of the new chipset. मैं अगेन इन दोनों को टाई देना चाहूंगा।
When it comes to camera दोस्तों ना तो दोनों ही फोन्स अपने साथ में 100 मेगापिक्सल क्रॉस करते हुए कैमरा लेके आते हैं। जहां पे OnePlus Nord Ce 3 Lite में लगा हुआ एक 108 मेगापिक्सल का 108 मेगापिक्सल का कैमरा, और यहाँ पे Honor अपने साथ में लेके आता है 100 मेगापिक्सल का कैमरा। Honor में यहाँ पे एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी देखने के लिए मिल जाता है जो कि एक 5 मेगापिक्सल का है, जबकि OnePlus Nord Ce 3 Lite में उसके बदले एक डेप्थ सेंसर देके रखा हुआ है। Honor का जो अल्ट्रा वाइड सेंसर है ना वो यहाँ पे डेप्थ सेंसर की तरह भी एक्ट करता है, तो वो भी चीज़ यहाँ पे मिसिंग नहीं है। और दोनों ही फोन्स में हमें दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो कैमरास भी देखने के लिए मिल जाते हैं। दोनों ही बहुत ही bright and beautiful pictures click कर लेते हैं और दोनों के ही ना अपने अलग अलग कलर टोन है, तो इस चीज में बिल्कुल भी कमेंट पास नहीं करूंगा कि भाई one is better than other. तो यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर जो फोटोज आ रही हैं उसको देख के जज कर सकते हैं कि कौन सा कैमरा आपके लिए बेटर निकल के आ रहा है, because हर किसी की चॉइस दोस्तों अलग होती है। किसी को जो है ज्यादा सैचुरेटेड पिक्चर अच्छी लगती है जैसे कि मुझे, किसी को जो है ज्यादा वाइट बैलेंस अच्छा लगता है। तो ये सारी चीजें यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर नोटिस कर सकते हैं। एक कंप्लेन मुझे दोनों ही फोन से है कि भाई दोनों ही फोन्स ना अपने साथ में OIS नहीं लेके आते हैं। अट्ठारह बीस हजार की रेंज में यहाँ पे OIS मिलने लग जाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, लेकिन अभी तक यहाँ पे OIS सिर्फ प्रीमियम फोन्स में आता है, जैसे कि oneplus का Nord 3 जो आ रहा है लगभग तीस हजार की रेंज का फोन है, पैंतीस हजार की रेंज का, उसको मैंने अभी रिसेंटली ही रिव्यू भी करा था, उसमें OIS है। और यहाँ पे जो Honor का बड़ा वाला भाई है Honor 90, उसमें भी यहाँ पे OIS मिल जाता है। तो अगर आपको वीडियो बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड करनी है, मैं डेफिनेटली आपको रेकमेंड करूंगा कि इन दोनों के बड़े वाले भाई ले सकते हो, Nord 3 या फिर Honor 90 को, वो यहाँ पे ज़्यादा अच्छी वीडियो निकाल के दे देंगे। ये वाले डिसेंट पिक्चर्स आपको क्लिक करके निकाल के दे देंगे। फ्रंट कैमरा की दोस्तों अगर बात करते हैं तो दोनों में यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का अगेन फ्रंट फेसिंग कैमरा। तो camera in terms of specs ना दोस्तों काफी ज्यादा सिमिलर है, that's why इतना ह्यूज डिफरेंस कैमरा में दोनों फोन्स में नहीं निकल के आ रहा है। फिर दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं सॉफ्टवेयर के बारे में, जहां पे Honor अपने साथ में लेके आता है मैजिक UI 7.1 जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 13 पे, और यहाँ पे Nord Ce 3 Lite भी अपने साथ में लेके आ जाता है oneplus का ऑक्सीजन OS 13.1 जो कि बेस्ड है अगेन एंड्रॉइड 13 पे। अब when it comes to software update तो मुझे ऐसा लगता है कि दोनों ही फोन्स एक एक साल के OS update आपको प्रोवाइड करा देंगे and multiple years of security updates दोनों ही फोन्स में हमें देखने के लिए मिल जाएगी। फिर दोस्तों दोनों ही फोन्स की बैटरी लाइफ के बारे में बात करते हैं तो OnePlus Nord Ce 3 Lite अपने साथ में पांच हजार एमएच की बड़ी बैटरी लेके आता है compare to the Honor 90 Lite जो कि 4500 मिली एम्प आवर की बैटरी के साथ में आता है। But when it comes to real life यहाँ पे बैटरी यूजेज तो Honor 90 Lite बल्कि ज्यादा अच्छी बैटरी लाइफ निकाल के देता है compare to the OnePlus Nord CE 3 Lite। क्यों? Because as I said दोस्तों जो वन Dimensity 6020 processor है वो यहाँ पे न्यूली रिलीज्ड है, डेढ़ साल के बाद रिलीज हुआ है compare to the Snapdragon processor on the OnePlus Nord CE 3 Lite। तो ज्यादा अच्छी पावर एफिशिएंसी अपने साथ में ये वाला प्रोसेसर लेके आ रहा है। तो Honor 90 Lite के साथ में मैं डेढ़ दिन का यूजेज करता हूँ भाई ऑन अ सिंगल चार्ज, और OnePlus Nord CE 3 Lite लगभग एक दिन आ, सवा दिन के आसपास खत्म होता है ऑन अ सिंगल चार्ज। एक चीज दोस्तों बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो कि है दोनों ही फोन्स के स्पीकर्स कैसे साउंड कर रहे हैं आप देख सकते हैं। ये Honor का है।
बेस काफी ज्यादा अच्छा है दोस्तों honor का भी, और ये है oneplus का। तो दोनों के स्पीकर दोस्तों काफी ज्यादा अच्छे हैं, यहाँ पे भी मेरे को कुछ ऐसा खास डिफरेंस लगा नहीं। और दोनों ही फोन्स अपने साथ में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी लेके आ जाते हैं, जो कि अगेन यहाँ पे मैं कहूंगा कि काफी ज्यादा फास्ट एक्ट कर रहे हैं दोनों ही फोन्स के फिंगरप्रिंट स्कैनर। सो काफी ज्यादा सिमिलर से फोन लगे ये वाले मेरे को। When it comes to camera they are both similar, when it comes to a display they are both similar, when it comes to the design यहाँ पे honor थोड़ा सा बेटर निकल के आ रहा है। और यहाँ पे जो चार्जिंग की टेक्नोलॉजी है ना, थोड़ी सी फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड कराता है oneplus का Nord Ce 3 Lite। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भाई अल्ट्रा फास्ट भी नहीं जाना चाहिए हमें, मतलब मैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए ना एक घंटा वेट कर सकता हूँ डेफिनेटली, जब काम पे निकल रहा होता हूँ उससे पहले ही चार्ज पे लगा दो और भाई चार्ज हो जाता है। तो दोनों ही फ़ोन के साथ मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ, but, uh, if I have to choose one मैं यहाँ पे Honor 90 Lite लूँगा। कुछ यूनिक लगता है when it comes to a design, और जो बिल्ड क्वालिटी है ना ओवरऑल, मतलब honor के फ़ोन्स की जो रिलायबिलिटी है मैं उसकी तरफ जाना चाहूँगा। तो definitely you can buy both phones, दोनों के ही लिंक्स यहाँ पे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा। Honor दोस्तों अनफॉर्चुनेटली अभी तक सिर्फ दुबई में ही अवेलेबल है, इंडिया में लैपटॉप्स निकाल रहा है, इंडिया में टैबलेट्स निकाल रहा है, फोन्स अभी तक नहीं लेके आ रहा है, तो उसके लिए हम वेट ही कर सकते हैं। लेकिन oneplus Nord Ce 3 Lite आप दुबई में भी परचेस कर सकते हो और इंडिया में भी परचेस कर सकते हो। दोनों के ही लिंक्स यहाँ पे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा। एंड विद दैट सेड दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आप आगे भी इसी टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके ही आगे बढ़िएगा दोस्तों, बिकॉज सब्सक्राइब करने से हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका बिल्कुल भी मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट ही पड़ता है आपको सब्सक्राइब करना। वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, अपना प्यार दिखा सकते हो दोस्तों। और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।